हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही प्यारा सा एक पोटली bag का वीडियो शेयर करूँगी। तो ये सूट मैंने अपना स्टिच किया था, जो कि पार्टी वेयर सूट था, और भी मैंने दो तीन सूट जो बनाए थे उनमें से कपड़ा बचा है। तो आज एक जो ये वाला पोटली bag का वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कपड़े में से जो थोड़ा थोड़ा भी हमारा ये एम्ब्रॉयडरी वाला वर्क वाला जो सूट में से कपड़ा बचा था ना, उसको सारा हम यूज़ करने वाले हैं और बहुत ही प्यारा ट्रेंडी सा एक पोटली bag बनाने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो आपको काफ़ी पसंद भी आएगा। तो ये देखिए, ये है मेरे पास छोटे छोटे कपड़े जो एम्ब्रॉयडरी वाले वर्क वाले बचे हैं, वो मैंने बिल्कुल भी फेंके नहीं हैं। तो उनका ही यूज़ करके आज मैं बहुत ही प्यारा सा पोटली bag बनाने वाली हूँ। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये फैब्रिक मैंने ले लिया है जो कि अठारह बाई सोलह इंचज़ का हम ये पूरा पीस जो है रेडी करेंगे। तो इसके बीच में मैं रबड़ शीट डालने वाली हूँ। यहाँ पे आप फोम शीट या आ, कोई पुराना कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसमें रबड़ शीट डालूँगी। रबड़ शी शीट के साथ क्या होता है कि इसका लुक बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत ही अच्छा फिनिशिंग के साथ आएगा। दो पीस हमें कपड़े के चाहिए और बीच में हम रखेंगे रबड़ शीट को। तो फ्रेंड्स, रबड़ शीट जो है ये चालीस रुपये की पर मीटर होती है। बहुत ही आसानी से आपको ये मार्केट में मिल जाएगी और बहुत ही सस्ते में आपको ये मिल जाएगी। अगर आप होलसेल शॉप से लोगे तो चालीस रुपये की पर मीटर में आपको ये मिल जाएगी। तो बीच में हमने रबड़ शीट रखी है और ऊपर और नीचे हमने कपड़ा रखा है। और जो सुई मैंने यूज़ की है वो सोलह नंबर या अठारह नंबर की आप यूज़ कर सकते हो। मेरी मशीन पे अठारह नंबर की लगी थी तो मैंने इसको चेंज नहीं किया है। नॉर्मल जैसे हम stitching करते हैं, नॉर्मल सुई से आप इसको स्टिच कर सकते हैं। चारों साइड से मैंने सिलाई लगा ली है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर लेंगे। तो ये पीस हमें चाहिए एक लंबाई और जो है ना थोड़ा बड़े साइज़ का या छोटे साइज़ का आप बनाना चाहते हो। अगर छोटा कपड़ा आपके पास पड़ा है तो थोड़ा छोटे साइज़ का भी बना सकते हो। ये अभी देखिए, ये जो वर्क वाला कपड़ा ना मेरे सूट में से थोड़ा थोड़ा भी बचा था, उसको मैं यूज़ करूँगी। अभी मेरे पास पूरी पट्टी नहीं है ये वाली, तो मैं क्या करूँगी ना, यहाँ पे हल्का सा जोड़ डाल लूँगी। तो जब भी मैं अपना कोई सूट स्टिच करती हूँ, कोई भी कपड़ा मेरे सूट में से <laughs> एम्ब्रॉयडरी वाला वर्क वाला जो बचता है ना, उसको मैं बिल्कुल भी फेंकती नहीं हूँ। कभी मैं कोई हैंड बैग बना लेती हूँ, कभी पोटली bag. पोटली bag आपको पता है इसके लिए थोड़ा सा ही कपड़ा चाहिए होता है, ज़्यादा कपड़ा नहीं चाहिए। और ये काफ़ी ट्रेंड में भी है तो देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। तो मार्केट में भी आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप अपने सूट में से थोड़ा सा भी कपड़ा कोई बचता है उसको यूज़ कीजिए और घर पे ही बना लीजिए। तो ये देखिए, नीचे से मैंने ना दो इंच छोड़ दूँगी। ये बॉटम वाली साइड है, जो नीचे वाली साइड आएगी ना, नीचे वाली साइड हम फिर सर्कल अटैच करेंगे। तो पूरा ध्यान से देख लीजिएगा, बहुत ही आसान है। और काफ़ी सारे वीडियो जो हैं मैंने पोटली bag के आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। अलग अलग तरीके से मैं बताती हूँ हर जो है वीडियो में कोशिश करती हूँ कि आपको आसान से आसान तरीके से बताऊँ, ताकि आप सभी को भी स्टिच करने में कोई दिक्कत ना हो। तो मेरी तो कोशिश यही होती है, बाकी आप बताइएगा कि आपको समझ आया या नहीं आया, कहाँ पे आपको कोई दिक्कत तो नहीं आई, तो वो मैं आपको क्लियर कर दूँगी। एक्स्ट्रा जो है ना, देखिए इसको कट कर लेंगे, लेकिन फेंकेंगे नहीं। <laughs> इसको मैं फेंकूँगी नहीं और कहीं ना कहीं पे इसको यूज़ करूँगी। तो थोड़ा सा अटैच करने यहाँ से फूला फूला ना रहे तो बीच में भी ना मैंने एक सिलाई लगा ली, ये देखिए। तो ये मेरे सूट के साथ इतना प्यारा मेरा ये party wear potli bag बन के रेडी हो गया, कर लिया मैंने। अब देखिए ऊपर से ना मैं यहाँ पे लेस लगा दूँगी, ये देखिए इस तरह से हल्का सा इसको हाईलाइट करने के लिए। तो यहाँ से मार्जिन के लिए थोड़ा भी कपड़ा नहीं है ना, ये ये वाला जो है, तो इस पर फिर मैंने क्या किया, इस पर ना छोटे छोटे जो होते हैं ना नाग लगे हुए थे, फिर मैंने मैंने वो उतार दिए और यहाँ पे सिलाई ही लगा दी और ऊपर से लेस लगा दी। पहले मैं इस पर सिलाई लगा लेती हूँ बिल्कुल साइड साइड पे, ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाते हुए और ऊपर हमने लेस लगा ली। ये देखिए इस तरह से रखते हुए हमने लेस को अटैच कर लेना है। अगर आपके पास जैसे कोई पुराना सूट कभी आपका ख़राब हो जाता है, उस पर कोई लेस लगी है या कोई वर्क वाला बॉर्डर लगा है, तो उसको आप उतार के रख लीजिए, क्योंकि वो आपके बहुत ही काम आएगा। तो मेरे जो सूट होते हैं कई बार ख़राब हो जाते हैं, कई सारी वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर भी किया है, जैसे कोई बाजू पे वर्क हो रखा है या गले पे या घेरे पे, तो उसका यूज़ मैं पोटली बैग या हैंड बैग बनाने के लिए कर लेती हूँ। तो ये पीस हमने ये देखिए रेडी कर लिया है, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है, ये देखिए। अब आगे हमने नीचे ना इसके लिए सर्कल तैयार करना है। तो सर्कल जो है मैं साढ़े पाँच इंच जो है गुलाई में मैंने इसको रेडी किया है, ये देख सकते हैं साढ़े पाँच इंच का ये सर्कल हमने एक रेडी किया है। अब इसको हम रखेंगे और ऊपर और नीचे कपड़ा रखेंगे और फिर गुलाई में इसको पूरा स्टिच कर लेंगे। तो मैंने निशान नहीं लगाया, लेकिन हाथ से दबाते हुए हमें पता चल रहा है कि ये जो हमने फोम रखी है वो कहाँ तक है। तो फ्रेंड्स बॉटम के लिए जो मैंने मटेरियल यूज़ किया है ना, जो फोम हमारे सूट में से निकलती है ना, वो वाली मैंने यूज़ की है। अभी मेरे पास रबड़ शीट नहीं थी, इतनी ही थी, थोड़ा मेरे पास कम थी, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने जो है जो सूट में से फोम निकलती है ना उसका यूज़ किया है। अब इस पर ये देखिए इस तरह से हम क्विल्टिंग कर लेंगे ताकि तीनों चीज़ें आपस से अच्छे से जुड़ जाएं। और अब ऊपर के लिए देखिए हमने कैसे कपड़ा लगाना है। ऊपर तक, ऊपर जो है नाइन इंच चौड़ाई में, ये देखिए यहाँ से नाइन इंच मैंने कपड़ा लिया है। और चौड़ाई तो जितना हमारा ये हमने पीस रेडी किया है ना उतनी ही चौड़ाई हमने रेडी करनी है। पहले दोनों साइड से हम कपड़े को ये देखिए इस तरह से फोल्ड कर लेंगे।
ये देखिए, यहाँ से देख लेती हूँ ना, पूरा बराबर आना चाहिए। बाकी कपड़े को मैं यहाँ से फोल्ड कर दूँगी। तो ये काफ़ी आसान तरीका है। बहुत सारे तरीके जो है आपको मेरे चैनल पे मिल जाएँगे, अगर आप देखेंगे। बहुत प्यारे प्यारे जो पोटली बैग है, मैंने उनका वीडियो जो है शेयर किया हुआ है। अगर आप नए हैं तो आप मेरे चैनल पे ज़रूर देखिएगा। बहुत सारे और अच्छे अच्छे और आसान से आसान आपको पोटली बैग के वीडियो जो है मिल जाएँगे। देखिए, अब इस तरह से रखते हुए हमने इसको स्टिच कर देना है। ये देखिए, ठीक है। अब ऊपर से दो इंच का ऊपर से नीचे को गैप रखते हुए ना एक हमने लाइन लगानी है। ये देखिए, जहाँ पे कि हमने डोरी डालनी है ना, ये डोरी के लिए जगह बनाएँगे अब हम। ये देखो, यहाँ से जो सीधा हमने निशान लगाया है ना, वहाँ पे एक सिलाई लगा देनी। ऊपर से मैंने दो इंच छोड़ा है, दो ढाई तीन इंच भी आप छोड़ सकते हो, जितना भी बड़ा आपने कपड़ा लगाया है ना उस हिसाब से, लेकिन दो इंच ठीक है। अभी आधा इंच नीचे को छोड़ते हुए फिर से एक सिलाई लगाएँगे, तो इसमें ही हमने डोरी को डालना है। ये देखिए, तो ये हमने बना ली डोरी के लिए जगह। यहाँ पे हम छोटे छोटे होल कर लेंगे, दिखाती हूँ आगे आपको, आपको पता चल जाएगा। आसान है काफ़ी बनाने में। तो ना अब हम इसको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, और यहाँ पे जो हमने डोरी के लिए जगह बनाई थी ना, वहाँ पे हमने सिलाई नहीं लगानी। ये देख लीजिए, देख लीजिए आप ध्यान से। ये देखो, यहाँ तक ही सिलाई लगाऊँगी। अब मशीन को उठा के फिर आगे से सिलाई लगाएंगे। इसको हमने बंद नहीं करना है यहाँ से, क्योंकि यहाँ से हमने डोरी डालनी है ना, ये डोरी के लिए हमने जगह रखी है, ठीक है ना। तो इस बात का ध्यान रखना है आपने, अच्छे से देख लेना ना, अगर आप बिगनर हो तो। ये देखो, अच्छे से देख लोगे तो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। तो देखिए, सिलाई हमने लगा ली है, यहाँ से पक्का करते हुए इसको निकाल लेंगे। तो है ना काफ़ी आसान बनाने में। ये देखो, यहाँ से हमने होल रखा है, यहाँ से हम डोरी डालेंगे, ठीक है। और इस साइड पे हम हल्के हल्के से दो होल कर लेंगे कैंची से। अब देखिए, ये जो सर्कल है उसको हमने जोड़ना है। तो चार पार्ट कर लीजिए, निशान लगा लीजिए इस तरह से। चार निशान हमने इस पे लगा लेने हैं। और अगर आपसे आप पिन अप पिन्स भी लगा सकते हो, लेकिन ऐसे ही ये सर्कल जो है बहुत ही आसानी से आप स्टिच कर सकते हो। और फ्रेंड्स, अगर आपका कपड़ा थोड़ा सा बढ़ जाए, कपड़ा जो है ना ऊपर वाला, ये थोड़ा बढ़ा के ही रखना है। सर्कल हमारा छोटा नहीं होना चाहिए। कपड़ा अगर बढ़ जाएगा तो उसको हम साइड से सिलाई भी लगा सकते हैं, है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये जो पोटली बैग हमने बनाया है ना, ऊपर ये साइड से बढ़ जाएगा तो बाद में हम सिलाई लगा लेंगे, लेकिन सर्कल हमारा छोटा नहीं होना चाहिए, है ना। इस तरह से गुलाई में पूरा सर्कल जो है मैं स्टिच कर लेती हूँ। और भी बहुत सारे तरीके हैं पोटली बैग बनाने का, बनाने के। तो मैंने आपको बताया ना, मेरी कोशिश होती है कि मैं आसान से आसान तरीका आपको बताऊँ, जो कि आपको बनाने में भी इजी लगे और आप भी झट से बना लीजिए, बना सके।
तो देखिए, सर्कल को हमने स्टिच कर लेना है और यहाँ पे आप कपड़े की पट्टी लगाकर इसको फिनिश भी कर सकते हो, लेकिन मैं ना यहाँ पे इंटरलॉक कर लूँगी। तो इंटरलॉक मैंने ये देखिए कर लिया है। अब इसको सीधा करके मैं आपको दिखाती हूँ इसका लुक जो है कैसा आया है। जो मेरा ये सूट का कपड़ा थोड़ा थोड़ा भी बचा था ना एम्ब्रॉयडरी वाला, वो भी मैंने रखा है, अभी और भी है छोटे छोटे पीस अभी और भी हैं मेरे पास, तो उनको भी कभी यूज़ करूँगी। तो जो भी ऐसा वर्क वाला एम्ब्रॉयडरी वाले कोई पैच होते हैं ना, उनको मैं बिल्कुल भी फेंकती नहीं, क्योंकि इतने महंगे होते हैं तो हमारे कहीं ना कहीं काम तो आ ही जाते हैं। तो देखिए यहाँ से हमने डोरी डालनी है। तो डोरी जो है मैंने, आप कपड़े की भी बना सकते हो, लेकिन आ, मैं जो है यहाँ पे ना रेडीमेड वाली डोरी लूँगी। तो ये मैंने जो दो निशान लगाए हैं ना, यहाँ से हमने हल्का सा कट लगाना है। नीचे वाले कपड़े का ध्यान रखना आपने, एक कपड़े को ही ऊपर से पकड़ना है, हल्का छोटा सा कट लगाएंगे दोनों साइड पे, दो छोटे छोटे कट लगा लेंगे जहाँ से कि हमने डोरी को निकालना है। तो कोई बात नहीं, यहाँ से अगर इस तरह से भी आप कट लगा लगा लोगे ना तो कोई यहाँ से फटने वाला नहीं। अभी डोरी मैंने ले ली है, तो डोरी की लेंथ जो है मैंने ट्वेंटी इंच ली है, दो डोरियाँ हमने लेनी है, दो पीस। तो देखिए यहाँ से जो हमने जगह रखी थी ना, यहाँ से हमने डोरी को डालना शुरू करना है और यहाँ पे ही हमने इसको लेकर आना है। ये देखिए जहाँ से डालनी शुरू करेंगे ना, ये देखिए इस तरह से, और यहाँ से हमने इसको निकाल देना है। तो देखिए एक साइड पे डोरी हमने डाल ली है, यहाँ से नोट लगा देते हैं ना ताकि ये निकले नहीं। ये देखो हल्की सी, ज़्यादा खींच के नहीं लगाना क्योंकि बाद में हमने यहाँ पे टसल भी लगाने हैं ना। अब दूसरा जो हमने ये देखिए यहाँ से होल किया था ना, यहाँ से निकालते हुए इसको पिरो लेंगे पूरा। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, और अगर आप मेरे वीडियोस को रेगुलर देखते हो और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, क्योंकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस जो हैं मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। तो देखिए दोनों साइड से डोरी हमने डाल ली है। वाह देखो कितना सुंदर बन गया ना, बिल्कुल फ्री में हमने जो हमारा छोटा सा वही कपड़ा बचा था उसको यूज़ करके हमने बहुत ही प्यारा पोटली बैग जो है बना के रेडी कर लिया। लेकिन अभी ये रेडी नहीं हुआ, अभी इस पर और भी हमारी थोड़ी बहुत कारीगरी होगी। तो देखिए ये देखो, ये जो ले बॉर्डर बचा था ना मेरा कुर्ती से, बैक साइड पे लगा था, लेकिन ना वो सॉरी साइड पे, तो साइड से जो घेरा ज़्यादा था वहाँ से थोड़ा सा और निकला था, तो इसका मैं हैंडल रेडी करूँगी। लेकिन हैंडल बनाने के लिए ना साइड पे मैं ये देखिए ये जो चंपा लेस होती है ना, ये लगा लेती हूँ दोनों साइड से ताकि ये देखने में और ज़्यादा सुंदर लगे। अब इसकी फिनिशिंग तो करनी पड़ेगी ना थोड़ी सी, ये देखो ऐसे तो अच्छा नहीं लगेगा ना, तो पहले मैं सिलाई लगा के फिर इस पर दोनों साइड पे लेस लगा लूँगी।
ये देखो तो जब मैंने ये लेस लगा ली ना, इसके साथ इसका हैंडल का लुक बहुत ही प्यारा आ गया। ये देखो, एक साइड पे लगा ली ना, अब दूसरी साइड पे भी लगा लेती हूँ। ये देखो इस तरह से, ताकि ये हैंडल जो है हमारा देखने में काफ़ी सुंदर लगे। तो देखिए कितना सुंदर बन गया ना। अब ये हम हैंडल जो है अटैच करेंगे। तो देखिए कैसे हमने हैंडल को अटैच करना है। इस तरह से रखते हुए ये देखो, अंदर वाली साइड को फोल्ड करो। पहले मैं बाहर वाली साइड को करने लगी थी, लेकिन बाहर को दिखेगा ना तो इस तरह से अंदर वाली साइड को फोल्ड करते हुए यहाँ से हमने इसको स्टिच करना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मोटा है ना तो धीरे धीरे से करके मशीन चलाना है हमने, क्योंकि जो ये बॉर्डर है ना, इसमें काफ़ी सारे स्टोन वगैरह लगे हैं। तो यहाँ से धीरे धीरे से मशीन को चलाते हुए हमने इसको अटैच करना है। ये देखिए, इस तरह से। तो एक साइड से हमने हैंडल को अटैच कर लिया, ये देखिए, इस तरह आएगा। अच्छा लग रहा है ना? अब दूसरी साइड पे भी पूरा सेंटर निकालते हुए, जहाँ पे होल किए थे ना, ये देखिए उसका सेंटर अच्छे से निकालते हुए और यहाँ पे भी हमने इसको अटैच कर लेना है। <clears throat> सेम उसी तरीके से, है ना, इस तरह से। तो देखिए हैंडल हमने अटैच कर लिया है। अब क्या रह गया, अब इसमें हम टेसल लगाएँगे। तो टेसल लगा बनाने के लिए ना मैं आपको दिखाती हूँ एक जो फैब्रिक मेरा कुर्ती के घेरे से साइड से बचा था ना, उसका यूज़ करने वाली हूँ। ये देखिए, घेरा थोड़ा सा ज़्यादा था ना सूट का, जब मैंने कटिंग की थी तो ये दो पीस निकले थे, तो इनका हम टेसल बना लेंगे। आप कुर्ती पे भी इस इस तरह के लगा सकते हो कुर्ती के बैक साइड पे, लेकिन मैं डीप गला नहीं डालती, तो इसीलिए मैंने डोरी वाला गला नहीं बनाया था। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको स्टिच करना है, लेकिन यहाँ से स्टोन है ना, तो स्टोन को मैं निकाल के ये देखो एक साइड से मैंने सिलाई लगाई, ये देखो, और दूसरी साइड पे ना इस पर पाइपिंग वगैरह लगी हुई है, तो इस तरह से हमने इसको सीधा कर लेना है। ये देखो, तो इतना सा भी डिज़ाइन हम फेंकने वाले नहीं हैं, पूरे सूट की जो पूरा वसूल करेंगे <laughs> इसकी जो कीमत है, क्योंकि हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। ये देखिए छोटे छोटे कतरन मैंने कट कर लिए हैं, छोटे छोटे कपड़े के पीस। आप यहाँ पे चाहो तो कॉटन भी भर सकते हो, लेकिन अगर छोटे छोटे पीस पड़े हैं तो वो ही आप बीच में भर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए अब इसको हम स्टिच करेंगे। तो ये जो डोरी है ना, इसको मैं पहले खोल लेती हूँ यहाँ से। ये देखो, अब ये देखो यहाँ पे रखते हुए ना दोनों साइड से हमने तो ये देखिए, यहाँ से हम इसको स्टिच कर देंगे। धीरे धीरे से सिलाई लगाएँगे और बीच में हमने छोटी छोटी कतरन भरती हैं तो वो कौन सी किसी को दिखेगी? आप चाहो तो कतरन भर लीजिए, चाहो तो जो कॉटन होती है, रुई होती है, वो भर लीजिए, दिखेगा तो नहीं ना। तो मैंने कतरन ही भर दी। तो सेम इसी तरीके से दूसरी साइड वाला भी मैं रेडी कर लेती हूँ। बहुत ही प्यारा ये देखिए बन के ये तैयार हुआ है, देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है ये देखो। तो दोनों मैंने लगा लिए हैं और ये देखिए फाइनल लुक आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़े साइज़ का भी बनाया है। छोटे साइज़ की भी मैं बनाती हूँ, कभी बड़े साइज़ के। तो कई बार मुझे व्यूवर्स बोलते हैं कि हमारा फ़ोन नहीं आता, तो <laughs> थोड़ा सा बड़े साइज़ का बनाया है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही।